अगर सफर है लंबा और सिलेक्शन है आपकी मंजिल, तो हो जाइए तैयार और पकड़ लीजिए अपने एग्जाम प्रिपरेशन की रेल, क्योंकि टेस्टबुक लेकर आया है शुभारंभ सेल। जी हां, इस 26, 27 और 28 फरवरी को टेस्टबुक आपके लेकर आया है सभी टेस्टबुक सुपर कोचिंग पर अप टू 90% ऑफ एंड 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। तो अगर आप SSC, banking, KVS, UGC, NET, LIC, AJ, GATE, state PSC, UPSC, defence जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस मौके को हाथ से नहीं जाने दीजिए। अभी जाइए, इस ऑफर का लाभ उठाइए, only on testbook super coaching.
Hello दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव टेस्टबुक सुपर कोचिंग पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं फिर से इंटेलिजेंस ब्यूरो के सिक्योरिटी असिस्टेंट के जीके पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे दोस्तों प्रैक्टिस सेट 6। तो दोस्तों इससे हम लोग यहाँ पे सीरीज में चलते जा रहे हैं, प्रैक्टिस सेट 1 2 3, उस तरीके से हम लोग दोस्तों एक और यहाँ पर सीढ़ी चढ़ने जा रहे हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले सभी को भर भर के गुड आफ्टरनून, और जल्दी जल्दी से सभी लोग शेयर कर देंगे जिससे सभी लोग यहाँ पर जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सके। यस काजल जी, आपको गुड आफ्टरनून, सभी को गुड आफ्टरनून। तो बढ़ते हैं मोटिवेशनल कोट के साथ। उम्र थका नहीं सकती, ठोकरें गिरा नहीं सकती। उम्र थका नहीं सकती, ठोकरें गिरा नहीं सकती, अगर जिद हो जीतने की तो हार भी तुम्हें हरा नहीं सकती। सीधी सी बात है दोस्तों, आप जितना मेहनत करोगे उतना ज्यादा आप आगे जाते जाओगे, और आपको दोस्तों फाइट तो करना ही है, रुकना तो है नहीं, क्योंकि आपने सपने जो देखे हैं उसको दोस्तों यहाँ पे पाना इतना आसान नहीं है, उसको पाने के लिए हमें मेहनत करनी होगी। और इसलिए हम लोग डेली मिलते हैं दोस्तों मंडे टू फ्राइडे दोपहर को 2 से 3 बजे, जहां पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कर सकते हैं दोस्तों यहां पर आईबीएसए के लिए क्वेश्चन। ठीक है, तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं दोस्तों, और हम लोग बढ़ेंगे यहाँ पे। सर SSC एमटीएस के लिए सेशन लाइए। SSC एमटीएस के लिए ऑलरेडी चल रही है दोस्तों, इवनिंग में 6 बजे योगेश जी, सॉरी 4 बजे यहाँ पर होती है, तो आप 4 बजे मेरे साथ जुड़ सकते हो। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं दोस्तों, और सभी लोग क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है और आप लोग रेडी हैं यहाँ पर क्वेश्चन के लिए। फटाफट से जल्दी जल्दी से, फिर उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। यहाँ पे यस, ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दोस्तों ये रहा। दोस्तों यहाँ पे पूछा जा रहा है Indus valley civilization is a, Sindhu घाटी सभ्यता एक है, क्या है वो? कॉपर एज सिविलाइजेशन है, आयरन एज सिविलाइजेशन है, या फिर एक्सियल एज सिविलाइजेशन है, या फिर ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन है। इंडस वैली सिविलाइजेशन दोस्तों कौन सी सिविलाइजेशन थी, जल्दी से बताइए। लोकेश कह रहे सर डी होना चाहिए, सब लोग डी डी के साथ जा रहे हैं। जितने लोग डी कह रहे हैं दोस्तों उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा, इसको दोस्तों ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन कहा गया है। अगर मैं इंडस सिविलाइजेशन का दोस्तों देखता हूं समय कब से कब तक था, तो 2500 से लेके 1750 तक था, ठीक है, 1750 बीसी तक था, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे देखूं ये टर्म जो है इंडस सिविलाइजेशन, कौन सा दोस्तों शब्द, ये जो इंडस सिविलाइजेशन शब्द है ये पहली बार किसने दिया था दोस्तों? ये दिया था जॉन मार्शल ने। किसने दिया था? जॉन मार्शल ने दिया था, ये आपको ध्यान रखना है। देखिए ये दो कई बार पूछा जाता है इंडस वैली सिविलाइजेशन कहां से कहां तक फैली हुई थी, तो ये अगर मैं, मैं दोस्तों यहाँ पे डायरेक्शन बनाता हूँ, ये नॉर्थ हो गया, ये ईस्ट हो गया, ये साउथ हो गया, ये वेस्ट हो गया। तो नॉर्थ में जम्मू कश्मीर तक, ठीक है, जम्मू कश्मीर में कहाँ तक? मांडा तक। कहाँ तक दोस्तों? मांडा तक फैली हुई थी। अगर मैं ईस्ट की बात करूं तो यूपी में, यूपी में कहाँ तक? आलमगीरपुर। कहाँ तक दोस्तों? आलमगीरपुर तक। और अगर मैं बात करूं साउथ में तो महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में कहाँ तक दोस्तों? जल्दी से बताइए, दैमाबाद तक। कहां तक? दैमाबाद तक। और अगर मैं बात करता हूं वेस्ट में तो सुतकेंदौर तक। कहां तक? सुतकेंदौर तक था दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, हु कॉन्क्वेर्ड सिंध इन 712 एडी। दोस्तों लगभग 712 एडी में किसने सिंध पर विजय प्राप्त किया था? फ्रेंच, मंगोल, ग्रीक या अरब? जल्दी से बताइए दोस्तों किसने किया था। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए अरब, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे? डी ऑप्शन, डी ऑप्शन। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पे डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये याद रखेगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा। अब देखिए यहां पे दोस्तों पहला मुस्लिम इन्वेजन भी दोस्तों 712 एडी में हुआ था। कौन था दोस्तों? मोहम्मद बिन कासिम। कौन था? मोहम्मद बिन कासिम जो था पहला मुस्लिम था जिसने इन्वेड किया था भारत में 712 में, ठीक है। इसका जन्म कब हुआ था? सोलह सौ पंचानवे में हुआ था और 712 में ये भारत आ गया था। तो उस समय दोस्तों ये कितने साल का था? केवल और केवल 17 साल का था जब ये दोस्तों भारत में इन्वेड किया था। ये आपको ध्यान रखना है, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। चले आगे की तरफ। और दोस्तों इसने एक लड़ाई भी लड़ी थी राजा दाहिर के साथ, जो कि जम्मू के राजा थे उस समय, ठीक है। और 711 एडी में कब लड़ी थी दोस्तों? 711 एडी में लड़ी थी, ठीक है। किसके साथ लड़ी थी दोस्तों? हम बात करते हैं तो राजा दाहिर के साथ। किसके साथ? राजा दाहिर के साथ लड़ाई लड़ी थी, ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों राजा दाहिर की वाइफ पहली दोस्तों पर्सन थी जिन्होंने जौहर सिस्टम किया था। जौहर आपको पता है ना दोस्तों, जिसमें जो खुद को आग में दोस्तों अगर पति या फिर उनका दोस्तों मेंबर जो है खत्म हो जाते हैं तो वो खुद में आग में क्या हो जाते हैं, खुद को समर्पित कर देते हैं, ठीक है। चलें आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल दोस्तों, who among the following started the revolt of 1857? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत निम्नलिखित में से किसने की थी? क्या वो इंडियन फार्मर्स ने की थी, sepoy of British East India Company ने, या फिर इंडस्ट्रियलिस्ट ने, या फिर इंडियन प्रिजनर ने? किसने शुरुआत की थी दोस्तों? यहां पे सिपॉय कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? चलिए दोस्तों जितने लोग सिपॉय सिपॉय कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों? Sepoy is the correct answer, ठीक है, sepoy of the British East India Company. अच्छा, इसकी शुरुआत कहां से हुई थी? मेरठ से हुई थी। मेरठ कहां पर है? उत्तर प्रदेश में है। किसने किया था? मंगल पांडे जी ने। किसने? मंगल पांडे जी ने किया था, ये आपको याद रखना है। और दोस्तों अठारह सौ सत्तावन का जो रिवोल्ट था उसी को हम लोग सिपॉय म्यूटिनी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सिपॉय म्यूटिनी भी कहते हैं, या फिर इसी को हम लोग कहते हैं फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस। क्या कहते हैं? फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कहते हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, बहुत सारे लीडर थे जो अलग अलग जगह को लीड कर रहे थे। जैसे कि आपसे बिहार का बहुत बार पूछा गया है कुंवर सिंह जी। कौन दोस्तों? कुंवर सिंह जी जो थे दोस्तों, वो लीड किसको कर रहे थे? बिहार को कर रहे थे, ये आपको आरा जिले से, ठीक है। ग्वालियर को, ग्वालियर को कौन लीड कर रहा था? ग्वालियर को तात्या टोपे लीड कर रहे थे। कौन कर रहे थे? तात्या टोपे जो है ग्वालियर को लीड कर रहे थे। झांसी को कौन लीड कर रहा था? झांसी को रानी लक्ष्मीबाई कर रही थी। कौन कर रही थी? रानी लक्ष्मीबाई जो है, जिनका बचपन का नाम मनु था, वो लीड कर रही थी, ठीक है। उसी तरीके से दोस्तों आपसे पूछा जाता है लखनऊ को कौन लीड कर रहा था? तो बेगम हजरत महल। कौन लीड कर रही थी? बेगम हजरत महल लीड कर रही थी। बना दोस्तों बनारस को कौन लीड कर रहा था? बनारस को नाना साहेब लीड कर रहे थे। कौन लीड कर रहे थे? नाना साहेब लीड कर रहे थे। ये आपको याद रखना है, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे। वेरी गुड अर्पित, विजय, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल, <coughs> which sorry which of the following is not a constitutional and statutory body? इनमें से कौन सी संस्था जो है संवैधानिक एवं सांविधानिक नहीं है? Finance commission, planning commission, union public service commission या इलेक्शन कमीशन। क्या होगा दोस्तों? प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग कमीशन, ठीक है। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पे कह रहे हैं sir planning commission, just a minute, अच्छा यहाँ पे मैंने कुछ गलत कर दिया क्या? ओके बनारस लिख दिया, सॉरी। कानपुर को कर रहे थे दोस्तों नाना साहेब। कौन कर रहे थे? कानपुर को नाना साहेब कर रहे थे, ठीक है, ये याद रखेगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए प्लानिंग कमीशन, उनका करेक्ट आंसर होगा। क्यों? क्योंकि ये हमारे संविधान में मेंशन नहीं है, ठीक है। फाइनेंस कमीशन मेंशन है आर्टिकल 280 में, किसमें? 280 में है। अभी दोस्तों फाइनेंस कमीशन कौन है? एन के सिंह जी हैं। कौन है दोस्तों? एन के सिंह जी जो है वो फाइनेंस कमीशन है, याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ पहले फाइनेंस कमिश्नर कौन थे, फर्स्ट फाइनेंस कमिश्नर कौन थे? क्या वो केसी नियोगी थे क्या? जल्दी से बताइए। और यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की बात करूं, ये आर्टिकल 315 में है और इसके चेयरमैन या फिर चेयरपर्सन कौन है? मनोज सोनी जी हैं। कौन है? मनोज सोनी जी हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और इलेक्शन कमीशन जो है आर्टिकल 324 में है और इसके दोस्तों चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? वो दोस्तों हैं राजीव कुमार जी। कौन है? राजीव कुमार जी हैं, ये याद रखिएगा। और दोस्तों अगर मैं बात करूं प्लानिंग कमीशन का गठन कब हुआ था? 1950 में हुआ था, ये याद रखिएगा। और प्लानिंग कमीशन ने पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब की थी? तो 1951 से दोस्तों पंचवर्षीय योजना की शुरुआत की थी। प्लानिंग कमीशन को डिसॉल्व कब किया गया? तो प्लानिंग कमीशन को 2014 में डिसॉल्व कर दिया गया और इसकी जगह किसने ले ली फिर? नीति आयोग ने ले ली 2015 से, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलें आगे।
वेरी गुड दोस्तों, फटाफट से यहाँ पे जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया है शेयर करेंगे और लाइक करते हुए चलेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल दोस्तों, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों को बताना चाहूंगा, जितने भी लोग आईबी की तैयारी कर रहे हैं आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि टेक्स्ट बुक लेकर आया है IB security assistant super coaching, जहां पे दोस्तों आपको 200 से भी ज्यादा स्टडी नोट्स फॉर प्रैक्टिस मिल रहा है दोस्तों, और 400 से भी ज्यादा लाइव क्लासेस और यहाँ पे प्रैक्टिस सेट भी आपको मिल रहा है। दोस्तों जो दो कोर्स है 299 में आप उसको ले सकते हैं डिस्काउंटेड में by using coupon code Gaurav M, G A U R A V M. जैसे आप इसको यूज करोगे यहाँ पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सिर्फ आपको कूपन कोड यूज करना है गौरव एम, ठीक है। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला question, the chairperson of the National Commission for Women and maximum tenure of each member is dash year. राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष अध्यक्ष और प्रत्येक सदस्य का अधिकतम कार्यकाल डैश वर्ष है। तीन साल, दो साल, चार साल और पांच साल। कितना है दोस्तों? यहाँ पे पांच साल कह रहे हैं कई लोग, कई लोग कह रहे हैं सर तीन साल होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे? चलिए दोस्तों जितने लोग तीन साल तीन साल कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे? यहाँ पे तीन साल हो जाएगा। अच्छा दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए बताइए कि नेशनल कमीशन फॉर वुमेन ये दोस्तों किस वर्ष में गठित किया गया था, तो आपको याद रखना है इकतीस जनवरी। कब किया गया था दोस्तों? इकतीस जनवरी उन्नीस सौ कब किया गया था? उनचास, बत्तीस कब किया गया था? जल्दी से सभी लोग कमेंट करके बताएंगे फटाफट से। हाँ तीन साल इज द करेक्ट आंसर. और यहाँ पे याद रखिएगा उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है, यहाँ पे इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बानवे, उनचास में नहीं था दोस्तों, उन्नीस सौ बानवे, ये याद रखिएगा, इसमें गलती मत कर दीजिएगा, ठीक है। चलें आगे की तरफ। हाँ रेखा शर्मा जो है दोस्तों यहाँ पे चेयरपर्सन है, ठीक है, बिल्कुल सही बताया आपने। चेयरपर्सन कौन है? रेखा शर्मा जी। और इनको दोस्तों कब यहाँ पर लाया गया था? 2018 में, ठीक है, 2000, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। The first amendment to the Indian constitution was made in dash. भारतीय संविधान में पहला संशोधन डैश में किया गया था। उन्नीस सौ सैंतालीस, अड़तालीस, इक्यावन और पचास। कब किया गया था? यहां पे कह रहे सर इक्यावन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे? चलिए दोस्तों जितने लोग इक्यावन इक्यावन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा दोस्तों? उन्नीस सौ इक्यावन यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। अब देखिए बात है अमेंडमेंट की, किसकी? अमेंडमेंट की। अमेंडमेंट किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये दोस्तों साउथ अफ्रीका से लिया गया है, ठीक है दोस्तों। किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में है, ठीक है। पहला संशोधन कब हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन में। ये दोस्तों किसको इंट्रोड्यूस किया इसने? दोस्तों नौवीं अनुसूची को इंट्रोड्यूस किया, नाइन्थ स्केड्यूल को इंट्रोड्यूस किया गया, जिसमें दोस्तों लैंड रिफॉर्म के बारे में था। किसके बारे में? लैंड रिफॉर्म के बारे में था। अब तक दोस्तों कितने संशोधन हो चुके हैं? तो एक सौ पांच संशोधन हो चुके हैं, संवैधानिक संशोधन, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। बहुत ही बढ़िया, अगले सवाल पढ़ते हैं दोस्तों यहाँ पे जल्दी जल्दी से एक बार।
लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Which of the following river does not originate in India? इनमें से कौन सी नदी उद्गम भारत में नहीं होती है? क्या वो गंगा है, यमुना है, ब्रह्मपुत्र है और गोदावरी है? कौन सी है दोस्तों, जल्दी से बताइए। यहाँ पे ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र, तो दोस्तों जितने लोग ब्रह्मपुत्र कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ब्रह्मपुत्र कहाँ से निकलती है दोस्तों, ध्यान से देखते जाइएगा, चेम युंग दुंग से निकलती है, ठीक है। चेम युंग दुंग एक्चुअली ये ग्लेशियर है, ठीक है। ग्लेशियर ये कहाँ पर है, कैलाशनाथ पर्वत पे है। कहाँ पे दोस्तों, कैलाशनाथ पर्वत, ठीक है, याद रखिएगा पर्वत नियर मानसरोवर लेक। कहाँ पर है दोस्तों, नियर मानसरोवर लेक, ठीक है, ये आपको याद रखना है। मानसरोवर लेक कहाँ पर है, तिब्बत में है। अब देखिए आपके एग्जाम में क्या क्या देता है, कभी चेमयुंगदुंग ग्लेशियर देंगे, कभी कैलाशनाथ पर्वत देंगे, कभी आपको मानसरोवर लेक देंगे, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है। ब्रह्मपुत्र के दोस्तों लेंथ अगर मैं बात करता हूं, इसकी लेंथ कितनी है, तो इसकी लेंथ दोस्तों अप्रोक्सीमेटली 2900 किलोमीटर है। कितनी, 2900 किलोमीटर। इसकी चौड़ाई जो है दोस्तों 150 से 400 किलोमीटर की इसकी चौड़ाई है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसको तिब्बत में किस नाम से जानते हैं ये कई बार पूछा जाता है, तो यारलंग सांगपो के नाम से जानते हैं। किस नाम से, यारलंग सांगपो के नाम से जानते हैं, ठीक है। फिर ये दोस्तों भारत में एंटर करती है, ठीक है, भारत में एंटर कहां पे करती है, अरुणाचल प्रदेश में करती है। कहां पे, अरुणाचल प्रदेश में। इसको वहां पे क्या कहते हैं दोस्तों, दियांग और सियांग के नाम से जानते हैं, ठीक है। फिर ये असम में एंटर करती है, असम में इसको ब्रह्मपुत्र कहते हैं, और उसी ब्रह्मपुत्र नदी पर असम में मजूली आइलैंड है। क्या है दोस्तों, मजूली आइलैंड है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा दोस्तों रिवराइन आइलैंड है, ठीक है, याद रखिए। और उसके बाद दोस्तों ये बांग्लादेश में जाती है और बांग्लादेश में इसका नाम बदल जाता है, इसका नाम हो जाता है जमुना। क्या हो जाता है, जमुना इसका नाम हो जाता है। ब्रह्मपुत्र नदी की अगर मैं बात करूं, इसकी दोस्तों सहायक नदियां लोहित और तीस्ता बहुत फेमस हैं। क्या, लोहित और तीस्ता इसकी दोस्तों सहायक नदियां हैं जो कि बहुत फेमस हैं, ठीक है। चलें अगले क्वेश्चन पे। वेरी गुड, यहाँ पे एसएससी रूड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, which one of the following set of countries does not lie on the equator. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा देश भूमध्य रेखा पर स्थित नहीं है? दोस्तों Ecuador and Colombia, Uganda and Somalia, Philippines and Vietnam, Maldives and Indonesia. जल्दी से बताइए। यहां पे रॉकर कह रहे हैं सर सी होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे, यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट से, ठीक है। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पे सी ऑप्शन सी ऑप्शन कह रहे हैं दोस्तों उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा।
अच्छा दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं यहां पर कि जो आपका इक्वेटर है वो आपको दोस्तों कैसे, ये देखिए ये है पृथ्वी, इस पे तीन इमेजिनरी लाइन है, ठीक है, वन टू और ये थ्री है, ये नॉर्मल लाइन है, ठीक है, और अपनी अर्थ जो टिल्ट है ये तेईस और हाफ डिग्री टिल्ट है, ठीक है। अब जब ये दोस्तों नॉर्थ पोल हो गया, ये हो गया साउथ पोल हो गया, ठीक है। दोस्तों अगर हम बात करें तो ये क्या है, तेईस और हाफ डिग्री क्या है, नॉर्थ है, इसको हम लोग कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, मकर रेखा कहते हैं, ठीक है। यहां से दोस्तों अगर सॉरी कर्क रेखा है और यहां मकर रेखा, ठीक है, तो यहाँ पे 23 हाफ डिग्री क्या है, साउथ है, इसको हम कहेंगे कैप्रिकॉन, क्या कहेंगे, कैप्रिकॉन कहेंगे, और ये है जीरो डिग्री इक्वेटर, ठीक है, इक्वेटर, ये याद रखिएगा। और सबसे ज्यादा दोस्तों जो हमारे यहाँ धूप पड़ती है, ठीक है, गर्मी पड़ती है, वो इसी इक्वेटर पे, जितने भी देश इस इक्वेटर पे पड़ेंगे उस पे दोस्तों सबसे ज्यादा गर्मी पड़ेगी, ये याद रखिएगा। इसलिए दोस्तों जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में जितने भी कंट्री आते हैं, ये दोस्तों इंटरनेशनल सोलर अलायंस के दोस्तों मेंबर हैं, आईएसए के मेंबर हैं, क्योंकि वहां पे दोस्तों ज्यादा धूप पड़ती है तो सोलर एनर्जी ज्यादा प्रोड्यूस की जा सकती है, राइट। अच्छा, ये दोस्तों जो जोन होता है इसको हम लोग फ्रिजिड जोन कहते हैं, क्या कहते हैं, फ्रिजिड जोन, ये ठंडा जोन है, फ्रिजिड जोन, ठीक है। ये दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करते हैं ये कौन सा जोन है, ये वाला जोन, इसको हम कहते हैं दोस्तों टॉरिड जोन, क्या कहते हैं, टॉरिड जोन कहते हैं, क्या कहते हैं, जस्ट मिनट, टॉरिड जोन, ठीक है। और ये हो गया टेम्परेट जोन, ध्यान रखिएगा ये जोन भी कई बार पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, sour tasting food is a dash nature. दोस्तों खट्टे स्वाद वाला भोजन प्रकृति में डैश होता है, क्या होता है, एसिडिक होता है, न्यूट्रल होता है, बेसिक होता है या फिर अल्कलाइन होता है, कैसा होता है दोस्तों? और दोस्तों यहाँ पे अभी हम लोग 90 के ऊपर लाइव है, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए, बहुत बढ़िया, ए ऑप्शन, ए ऑप्शन, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा एसिडिक। मैंने आपको बताया था दोस्तों पीएच स्केल सबसे बेस्ट स्केल है आपको एसिडिटी और बेसिसिटी का पता लगाने के लिए, ठीक है। अगर आपके पास पीएच स्केल नहीं है, जो कि दोस्तों जीरो से लेकर चौदह तक होती है, सात के अगर ऊपर जाओगे तो सॉरी सात के ऊपर जाओगे तो बेसिसिटी मतलब क्षारता पता चलेगी कि ठीक है कितना बेसिक है। और दोस्तों अगर नीचे आओगे तो एसिडिटी पता चलेगी, क्या पता चलेगी, एसिडिटी कितनी दोस्तों अम्लता है, ठीक है। इसको किसने खोजा था, सोरसेन ने खोजा था। अब मान लीजिए दोस्तों आपके पास ये नहीं है, ठीक है, पीएच स्केल नहीं है मेजर करने के लिए, लेकिन आपको पता करना है कि भाई ये एसिड है या बेस। हल्का सा टेस्ट करेंगे, अगर वो दोस्तों क्या हुआ, कड़वा हुआ, बिटर हुआ, तब तो वो क्या हो जाएगा दोस्तों, बेस हो जाएगा। अगर वो खट्टा हुआ तो एसिड हो जाएगा, अगर वो न्यूट्रल हुआ तो कोई भी स्वाद नहीं आएगा, टे, टेस्टलेस होगा। क्या होगा, ये टेस्टलेस अगर हो जाएगा तो कोई भी स्वाद नहीं आएगा। अगर मान लीजिए आप टेस्ट नहीं कर सकते, भाई एसिड है टेस्ट कैसे करोगे, तो आप लोग क्या कर सकते हो, लिटमस का इस्तेमाल कर सकते हो। किसका, लिटमस पेपर का, ठीक है। लिटमस पेपर का कैसे इस्तेमाल करोगे, उसमें दोस्तों सॉल्यूशन बनाओगे। अगर हमारा सॉल्यूशन जो होगा एसिडिक होगा तो वो क्या करेगा, सबसे पहले तो न्यूट्रल अगर हुआ तो न्यूट्रल अगर होगा तो हमारा लिटमस पेपर कौन सा कलर शो करेगा, पर्पल कलर शो करेगा, तो आपको पता चल जाएगा कि हमारा भाई क्या है, एसिड है। अगर वो सॉल्यूशन एसिड हुआ तो दोस्तों आप क्या करोगे, यहाँ पे यहाँ पे वो क्या करेगा, ब्लू कलर को रेड में कन्वर्ट कर देगा। किसको, ब्लू को रेड में, और दोस्तों अगर बेसिक हुआ, बेसिक हुआ तो क्या करेगा, रेड को ब्लू में कर देगा। तो आप लोग तीन तरीके से पता लगा सकते हो। एक तो मैंने बताया दोस्तों, आप लोग यहाँ पे पीएच स्केल ले लो, मेजर कर लो, या फिर दोस्तों उसको टेस्ट करके देख लो, या उसको दोस्तों डायरेक्टली यहाँ पे लिटमस पेपर से चेक कर सकते हो, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए अगला question, the composition of aqua regia is, दोस्तों अम्ल राज का संयोजन क्या है? H two S O four H C L, H N O three H C L one is to three, ठीक है, H N O three H C L three is to one, ठीक है, H two S O four H N O three किसमें थ्री इज टू वन। जल्दी से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। यहाँ पे कह रहे sir C option, C option, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों option number B, H N O three और एच सी एल जो है दोस्तों वन इज टू थ्री में होंगे। देखिए कई लोग उल्टा याद रखते हैं लेकिन कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए कई लोग ये याद रखते हैं, ठीक है, एच सी एल और एच एन ओ थ्री याद रखते हैं, और हमें पता है एच सी एल तीन होगा, H N O three one होगा। अब इसी को जब उल्टा कर दिया जाता है रेशियो में तो कंफ्यूज हो जाते हैं, तो उसको कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू जो है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, Which of the following help in protecting the inner lining of the stomach from the harmful effect of hydrochloric acid? दोस्तों हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के हानिकारक प्रभाव से पेट की अंदरूनी परत को बचाने में निम्नलिखित में से कौन सी मदद करता है? म्यूकस, पेप्सिन, ट्रिप्सिन और बाइल जूस। कौन करता है मदद? यहां पे कह रहे सर म्यूकस मदद करता है, ओके। तो दोस्तों जितने लोग म्यूकस कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। अब देखिए, अब सवाल ये उठता है सर हमारे पेट में आखिर एचसीएल का काम क्या है? तो दोस्तों जो हमारे पेट में एचसीएल होता है उसका सबसे पहले तो पीएच जान लेते हैं। पीएच जो होता है उसका 1.5 से लेकर 1.8 के बीच में होता है। अब इसका काम क्या है दोस्तों, जो भी हम भोजन कर रहे हैं उसके अंदर अगर कोई बैक्टीरिया है तो बैक्टीरिया को खत्म करने का, क्या दोस्तों, बैक्टीरिया को किल करने का इसका काम है। दूसरा इसका काम क्या है दोस्तों, इसका काम है दोस्तों पेप्सिन को क्या करना, एक्टिवेट करना। पेप्सिन, पेप्सिन एक दोस्तों क्या है दोस्तों, ये एंजाइम है और इसको एक्टिवेट करता है कौन, एचसीएल करता है। तो आपके एग्जाम में पूछा गया था एचसीएल पेप्सिन के लिए कैसा वर्क करता है, तो एज अ कैटलिस्ट वर्क करता है। कैटलिस्ट क्या होता है सर, जो रिएक्शन को या तो तेज कर दे या तो स्लो कर दे। जो तेज कर दे वो पॉजिटिव कैटलिस्ट, जो स्लो कर दे वो निगेटिव कैटलिस्ट, ठीक है, याद रखोगे दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, हु इन्वेंटेड स्टेथोस्कोप? स्टेथोस्कोप को आविष्कार किसने किया था? क्या वो डेविड बुशनेल ने किया था, जेम्स वाट ने किया था, जेम्स हैरिसन या रेने लेनेक ने किया था? जल्दी से बताइए, फटाफट से बताएंगे। यहां पे कह रहे हैं सर होना चाहिए डी ऑप्शन, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर? दोस्तों जितने लोग डी ऑप्शन डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ऐसे आपसे और भी दोस्तों पूछ लिए जाते हैं चीजें कि भाई किसने क्या डिस्कवर की थी, तो डिस्कवरी अच्छे से याद रखिएगा क्योंकि इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अगला question, which disease is caused by virus? दोस्तों कौन सी बीमारी जो है विषाणु के कारण होती है? प्लेग है, पोलियो है, टिटनेस है और लेप्रोसी है। कौन सी बीमारी है दोस्तों जो वायरस से होती है?
यहां पर ए ऑप्शन कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? अच्छा, कुछ लोग बी ऑप्शन भी कह रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पे बी ऑप्शन बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन हो जाएगा। अच्छा सर, तो बाकी जो बीमारियां हैं सर, प्लेग, टिटनस, लेप्रोसी, ये किससे होती है? तो ये तीनों तीनों बीमारियां जो हैं ये आपको बैक्टीरिया से, किससे? बैक्टीरिया से होती हैं, ये आपको ध्यान रखना है। किससे होती है दोस्तों? बैक्टीरिया से होती है, याद रखेंगे, ठीक है। फंगी से दोस्तों कई बार बीमारी पूछी जाती है, तो आपको याद रखिएगा एथलीट फुट, क्या कौन सी दोस्तों? एथलीट फुट एक बीमारी है, ठीक है, और उसके साथ साथ रिंग वॉर्म, ये दोनों बीमारियां जो है दोस्तों फंगी से होती हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल, Among the following gases which is the lightest gas in the periodic table? निम्नलिखित गैसों में से आवर्त सारणी में सबसे हल्की गैस कौन सी है? ऑक्सीजन, मीथेन, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन। कौन सी दोस्तों जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर सी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे? अच्छा फोर ऑप्शन कह रहे हैं। तो दोस्तों जितने लोग यहां पर फोर फोर कह रहे हैं दोस्तों उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, फोर यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्योंकि देखिए हमसे क्या पूछा था, हमसे पूछा था लाइटेस्ट गैस, ठीक है, लाइटेस्ट गैस पूछा था, इसलिए हमने हाइड्रोजन को करेक्ट किया है। हाइड्रोजन क्या है दोस्तों, हाइड्रोजन की खोज किसने की थी? हेनरी कैवेंडिश ने की थी। क्या की थी? हेनरी कैवेंडिश ने इसकी खोज की थी, ठीक है। और अगर हम बात करें इसका एटॉमिक नंबर कितना है, तो इसका एटॉमिक नंबर वन है। क्या है दोस्तों? एटॉमिक नंबर वन है, ये याद रखिएगा। इसके एलोट्रॉप की अगर मैं बात करूं, प्रोटियम, ड्यूट्रियम और ट्रिटियम, ठीक है, प्रोटियम, ड्यूट्रियम और ट्रिटियम है, ये आपको ध्यान रखना है, ये आपसे पूछा जाता है। दोस्तों अगर यही लाइटेस्ट गैस की जगह क्वेश्चन में ये पूछ लेता कि लाइटेस्ट मेटल कौन सा है, तब आपका आंसर क्या होता? जल्दी से बताइए। लाइटेस्ट गैस की जगह अगर लाइटेस्ट मेटल पूछ लेता तब आपका आंसर क्या होता? सभी लोग कमेंट करके बताएंगे फटाफट से। ऑक्सीजन की खोज दोस्तों प्रिस्टले ने की थी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। जल्दी से बताइए दोस्तों, लाइटेस्ट अगर मेटल पूछ लेता तब हम आंसर क्या करते? लाइटेस्ट मेटल की बात कर रहा हूं दोस्तों, वेरी गुड, रॉकर ने करेक्ट आंसर दिया है, नाइट्रोजन नहीं होगा दोस्तों। लाइटेस्ट अगर मैं मेटल की बात करूं तो लिथियम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लिथियम हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर कहा है यहां पे रॉकर ने, ठीक है। चले आगे बढ़े, वेरी गुड, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, on which river bank the Vedic civilization flourished? वैदिक सभ्यता किस नदी के तट पर विकसित हुई थी? गोदावरी, महानदी, सरस्वती और कृष्णा नदी के किनारे। जल्दी से बताइए कौन से नदी के किनारे फ्लोरिश हुई थी? यहां पे कह रहे सर सी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। तो दोस्तों जितने लोग यहां पर सी सी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? यहां पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा, सरस्वती नदी। अच्छा दोस्तों, मैं अगर वैदिक बात करता हूं वैदिक पीरियड की, तो वैदिक पीरियड को दो पार्ट में बांटा गया है, ठीक है। एक तो दोस्तों ऋग्वैदिक पीरियड बांटा गया है। वैदिक पीरियड कब से कब तक था? 1500 से लेके 500 तक था, ठीक है, याद रखेंगे। अच्छा, ऋग्वैदिक था दोस्तों, ठीक है, जिसको वैदिक काल कहा जाता है। और दूसरा था लेटर वैदिक। क्या था? लेटर वैदिक। लेटर वैदिक में दोस्तों तीन वेद आए थे, सामवेद, ठीक है, अथर्ववेद, कौन सा? अथर्ववेद और यजुर्वेद। ये तीन वेद जो थे दोस्तों ये कब आए थे? ये आए थे लेटर वेद में, ठीक है। 1500 से लेके 1000 तक दोस्तों ऋग्वेद रहा था, ये आपको ध्यान रखना है। ये सबसे पुराना वेद है, ओल्डेस्ट वेद है। अगर मैं वेदों की बात करता हूं दोस्तों, वेदों में सबसे ज्यादा अगर किसी नदी का उल्लेख है, रिवर का उल्लेख है, तो वो है सरस्वती नदी। कौन सी दोस्तों? सरस्वती नदी का। अगर किसी भगवान का सबसे ज्यादा उल्लेख है तो भगवान इंद्र जी का दोस्तों उल्लेख है, जिनको god of thunder and rain कहा गया है। God of thunder and rain कहा गया है, ये आपको ध्यान रखना है, ये पूछा जाता है। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाएगा ऋग्वैदिक में किसकी पूजा हुआ करती थी, किसको ज्यादा दोस्तों दर्जा दिया गया था, तो काऊ को दोस्तों दर्जा दिया गया था, ये आपको याद रखना है। इनका व्यवसाय क्या था? तो इनका व्यवसाय दोस्तों एग्रीकल्चर था, ठीक है, एग्रीकल्चर। यहाँ पे दोस्तों चार वर्ण थे, चार वर्ण, लेकिन वो चार वर्ण किस बेसिस पे थे? तो दोस्तों या तो प्रोफेशन के बेसिस पे या तो उनके नॉलेज के बेसिस पे, ठीक है। लेकिन दोस्तों यही चार वर्ण यहां पर किस बेसिस पे थे? तो दोस्तों यहां पर जो जिस फैमिली में पैदा होगा उसी को दोस्तों वो वर्ण मिलेगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, in which year was the Delhi Sultanate establish? Delhi सल्तनत की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1289, 1206, 1534 और 1134। जल्दी से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। 1206 कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? ठीक है दोस्तों, जितने लोग 1206 6 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों? 1206। अच्छा, अगर हम दिल्ली सल्तनत पे बात करें तो पांच सल्तनत ने दोस्तों राज की थी। इसके लिए हमने ट्रिक देखा था, याद होगा आपसे, सख्त से लोग, कैसे लोग थे लोग? बड़े सख्त से लोग थे। स से हमने क्या कहा था दोस्तों? स्लेव डायनेस्टी। क्या कहा था? स्लेव डायनेस्टी, जिसको हम लोग ममलूक वंश भी कहते थे और जिसको हम लोग क्या कहते थे? गुलाम वंश भी कहते थे, ठीक है। उसके बाद के से आ जाएगा, के से होता है दोस्तों खिलजी डायनेस्टी या खलजी डायनेस्टी। टी से होता है दोस्तों तुगलक डायनेस्टी। क्या होता है? तुगलक डायनेस्टी, ठीक है। और से से हो जाएगा सैयद डायनेस्टी। कौन सी डायनेस्टी? सैयद। और लोग से हो जाएगा लोधी डायनेस्टी, ये आपको ध्यान रखना है। और 1206 में दोस्तों इसको स्थापित किया गया था दिल्ली सल्तनत को। किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था, ये आपको ध्यान रखना है। और अगर मैं बात करता हूं आखिरी जो खत्म हुआ था वो 1526 में हुआ था, ठीक है। और 1526 में ये एक लड़ाई के साथ खत्म हुई थी जो कि थी प्रथम पानीपत का युद्ध, ठीक है, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत के साथ ही इसकी दोस्तों जो है दोस्तों समाप्ति हुई थी दिल्ली सल्तनत की। और ये फर्स्ट पानीपत का युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था? बाबर और दोस्तों इब्राहिम लोधी के बीच में हुआ था। किसके? बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके स्क्रीन पर ये रहा। चलिए सभी लोग बताएंगे दोस्तों यहाँ पे, in which year was the Indian National Congress form, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन किस वर्ष में हुआ था? 1901, 1935, 1875 और 1885। यहाँ पे 1885, 1885, तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर 1885 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, 1885। अच्छा 1885 में दोस्तों किसके समय में हुआ था ये? डफरिन के समय में हुआ था। किसके समय में? डफरिन के समय में हुआ था 1885 में, ठीक है। किसने किया था ये पूछा जाता है, तो ए ओ हुमे ने दोस्तों इसको किया था फॉर्म, ठीक है। अच्छा किसने अध्यक्षता की थी? तो व्योमकेश चंद्र बनर्जी ने, ठीक है, डब्ल्यू सी बनर्जी ने पहली अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। और पहला अधिवेशन कहां पर हुआ था? बॉम्बे में हुआ था, ठीक है, ये याद रखेंगे, बॉम्बे में। दूसरा अधिवेशन दोस्तों, सेकंड अधिवेशन अगर मैं बात करूं, दादा भाई नारोजी जी के द्वारा किया गया था, ठीक है, 1886 में। 1886 में कौन सा अधिवेशन? कोलकाता अधिवेशन किया गया था, ठीक है। और तीसरा अधिवेशन जो था दोस्तों वो बदरुद्दीन तैयब जी के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? बदरुद्दीन तैयब जी के द्वारा किया गया था, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है, कब किया गया था? अठारह सौ दोस्तों यहाँ पे सतासी में, ठीक है, सतासी में कौन सा अधिवेशन? मद्रास। कौन सा? मद्रास, याद रखेगा। और उसके बाद चौथा अधिवेशन जो हुआ था दोस्तों वो जॉर्ज यूले के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? जॉर्ज यूले के द्वारा किया गया था, अठारह सौ अट्ठासी, 1888 में किया गया था। इलाहाबाद अधिवेशन क्या किया गया था? इलाहाबाद सेशन अध्यक्षता की गई थी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, आपसे पूछा जाता है। चले आगे, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। उससे पहले दोस्तों फटाफट से सभी लोग शेयर भी कर देंगे। As per article of the Constitution of India, English is the official language for all the high court in the country. Bharat के संविधान के अनुच्छेद डैश के अनुसार अंग्रेजी देश के सभी उच्च न्यायालयों की आधिकारिक भाषा है। 329 वन में, 348 वन में, 315 वन में और 336 वन में। किसमें दिया है दोस्तों? यहां पर ऑप्शन नंबर कह रहे सर 339 होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए। तो दोस्तों जितने लोग यहां पर बी बी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चले यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अच्छा दोस्तों, अब यहाँ पे दोस्तों पूछा जाता है कि बताइए कितने क्लासिकल लैंग्वेज है भारत में, कितने क्लासिकल लैंग्वेज है? तो कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों, 22 मत आंसर करिएगा, 6 भाषाएं हैं क्लासिकल लैंग्वेज की, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि ऑफिशियल लैंग्वेज कितनी है, तब आप लोग दोस्तों आंसर यहां पर कर दीजिएगा 22, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ऑफिशियल 22 है, क्लासिकल 6। ऑफिशियल पहले दोस्तों कितनी थी? 14 थी, इसका मतलब है 8 लैंग्वेज ऐड हुई, 8 लैंग्वेज। तो दोस्तों आपको याद होगा यहाँ पे एक सिंधी सबसे पहले ऐड हुई, ठीक है, 21वें संशोधन से, ट्वेंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट किसके तहत दोस्तों? 1967 के तहत, ठीक है। फिर उसके बाद कोंकणी, कौन सी दोस्तों? कोंकणी, मणिपुरी, ठीक है, मणिपुरी और नेपाली, ये तीन लैंग्वेज ऐड हुई दोस्तों। दोस्तों कौन से इकहत्तरवें सेवेंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत ऐड हुई। फिर उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करता हूं बोडो, कौन सी, बोडो, डोंगरी और मैथिली, मैथिली और संथली, ये ऐड हुई। और ये किसके तहत हुई, नाइन्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत ये हुई थी, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये कब हुई थी दोस्तों, 2003 में हुई थी, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप देखोगे एक लैंग्वेज ये हो गई, तीन लैंग्वेज यहां पर ये ऐड हुई और चार लैंग्वेज ये, तो चार तीन सात एक आठ, आठ लैंग्वेज ऐड हुई, तब बाईस लैंग्वेज हुई ऑफिशियल लैंग्वेज, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। The right to education act was actually implemented by the government of India on dash. शिक्षा का अधिकार अधिनियम यहाँ पे वास्तव में भारत सरकार द्वारा कब लागू किया गया था? 15 अगस्त 2009, 26 जनवरी 2010, 1 अप्रैल 2009 और 1 अप्रैल 2010। जल्दी से बताइए। गौरव कह रहे सर 2010 होना चाहिए, लेकिन दोस्तों 2010 तो दो ऑप्शन में आपको दिया गया है। फटाफट से बताइए। यहां पे दोस्तों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 1 अप्रैल 2010, जितने लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। अब देखिए राइट टू एजुकेशन जो है दोस्तों ये कौन से संवैधानिक संशोधन से आया था, छियासीवें संवैधानिक संशोधन 2002 के तहत आया था, ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों हम अगर हम बात करें किस अनुच्छेद में है, तो आर्टिकल 21 ए में है, जिसमें प्रावधान दिया गया है दोस्तों कि छह साल से छह साल से चौदह साल के बच्चों को पढ़ाना अनिवार्य है। और ये दोस्तों जस्टिसिएबल है, इसलिए दोस्तों पढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। अगर कोई केस कर देता है तो भैया सुप्रीम कोर्ट भी जाना पड़ेगा, ठीक है, याद रखेंगे। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए रहा, which of these institutes is responsible for procuring and stocking food grains. यहां पे दोस्तों खाद्यान्न की खरीद और भंडारण के लिए कौन सा संस्थान जिम्मेदार है? आईसीआर, एफएसएसएआई, अपेडा और एफसीआई। कौन है दोस्तों? यहां पे एफसीआई, एफसीआई कह रहे हैं दोस्तों, करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा FCI, food corporation of India. इसका फुल फॉर्म क्या है? फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया दोस्तों इसका फुल फॉर्म है, याद रखिएगा, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं, what is the radius of earth. दोस्तों पृथ्वी की त्रिज्या क्या है? पांच हजार नौ सौ निन्यानवे, छह हजार तीन सौ इकहत्तर, छह हजार नौ सौ नब्बे और नौ हजार छाछठ किलोमीटर। दोस्तों डायामीटर लगभग बारह हजार है, तो दोस्तों जल्दी से बताइए रेडियस कितनी होगी? यहां पे कह रहे सर टू टू टू, तो यहां पे करेक्ट आंसर होगा टू ऑप्शन, ठीक है। छह हजार तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर जो है दोस्तों इसकी क्या है, इसकी जो त्रिज्या है, ठीक है, रेडियस है। अर्थ की अगर मैं बात करूं दोस्तों, अर्थ जो है ये डेंसिएस्ट प्लेनेट है इन our solar system. सबसे ज्यादा घनत्व अगर किसी दोस्तों ग्रह का है तो वो कौन सा है? अर्थ है, डेंसिएस्ट प्लेनेट। इसको हम लोग ब्लू प्लेनेट भी कहते हैं, पृथ्वी को ब्लू प्लेनेट भी कहते हैं, ठीक है। पृथ्वी की एक सैटेलाइट है, ठीक है, एक नेचुरल सैटेलाइट है और वो कौन सी है? मून है। चंद्रमा जो है दोस्तों एकमात्र सैटेलाइट है, नेचुरल सैटेलाइट, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में बढ़े।
वेरी गुड, यहाँ पे अंजलि, शशांक, रौनक, बहुत बढ़िया, बेगिस्तान। अगला question, the world's longest river Nile flows through which continent? विश्व की सबसे लंबी नदी जो है नील नदी, वो किस महाद्वीप से बहती है? साउथ अमेरिका से, अफ्रीका से, नॉर्थ अमेरिका से और यूरोप से। कहां से बहती है दोस्तों? नाइल पूछा जा रहा है। अफ्रीका, अफ्रीका जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों उनका करेक्ट आंसर होगा Africa is the correct answer, ठीक है, ये याद रखेंगे। अगर मैं बात करूं नाइल रिवर, तो दोस्तों नाइल रिवर जो है दोस्तों एक्चुअली दो रिवर है, ठीक है, एक व्हाइट नाइल है और एक कौन सी है दोस्तों, ब्लू नाइल है। जो व्हाइट नाइल है वो कहां से निकलती है दोस्तों? लेक विक्टोरिया से निकलती है। कहां से? लेक विक्टोरिया से निकलती है। और ब्लू नाइल जो है दोस्तों कहां से निकलती है? लेक तना से निकलती है। और नाइल नदी दोस्तों ये सबसे लंबी नदी है, लॉन्गेस्ट रिवर है। क्या दोस्तों? Longest river in the world, ठीक है, longest river in the world है, ये आपको याद रखना है। अगर आपसे यहीं पर पूछ लेते कि largest river in the world कौन सा है, जल्दी से बताइए। लार्जेस्ट रिवर, सबसे बड़ी नदी। देखिए लॉन्गेस्ट मतलब सबसे लंबी और लार्जेस्ट मतलब सबसे बड़ी, जल्दी से बताइए कौन सी है। हाँ बिल्कुल, लाइफलाइन ऑफ इजिप्ट भी कहते हैं नाइल रिवर को, ठीक है। अमेज़न रिवर बहुत बढ़िया, लार्जेस्ट रिवर अगर आपसे कहेगा तो अमेज़न करिएगा दोस्तों, गलत मत टिक कर दीजिएगा जल्दबाजी में, ठीक है। चलें आगे, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों, a device used for measuring the depth of the sea is called. समुद्र की गहराई को मापने के लिए उपयोग किया जाने वाला उपकरण क्या है? फैथोमीटर, हाइड्रोमीटर, मैनोमीटर और अल्टीमीटर। किसका इस्तेमाल करेंगे दोस्तों? फैथोमीटर कह रहे हैं, ओके। चलिए दोस्तों जितने लोग फैथोमीटर फैथोमीटर कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा, इसको डेप्थ को मेजर करने के लिए करेंगे। हाइड्रोमीटर का किसमें इस्तेमाल करेंगे हम लोग? रिलेटिव डेंसिटी को मेजर करने में। किसको? रिलेटिव डेंसिटी को मेजर करने में करेंगे, या फिर मैं कहूं स्पेसिफिक ग्रेविटी को मेजर करने के लिए करेंगे इसका इस्तेमाल। मैनोमीटर का इस्तेमाल हम लोग करेंगे लिक्विड के प्रेशर को मापने के लिए। किसको? लिक्विड के प्रेशर को मेजर करने के लिए। और अल्टीमीटर का इस्तेमाल करेंगे हम लोग हाइट अगर किसी की मेजर करनी होगी तो हम लोग अल्टीमीटर का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। अगला question, what did Wilhelm Conrad Roentgen discover? Wilhelm Conrad Roentgen जो थे उन्होंने किसकी खोज की थी? Conservation of electric charges, electric bulb, X-ray और थर्मोडायनेमिक्स। किसकी खोज की थी दोस्तों? एक्सरे, एक्सरे कह रहे हैं तो दोस्तों जितने लोग यहां पर एक्सरे कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसी की खोज के लिए इनको दोस्तों 1901 में, 1901, 1901 में इनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। नोबेल प्राइज इन फिजिक्स दिया गया था इनको, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और पहली बार दोस्तों नोबेल प्राइज जो थे वो 1901 में ही दिए गए थे, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े दोस्तों, 120 लोग लाइव हैं, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, a GM counter is used for detecting. दोस्तों जीएम काउंटर का उपयोग क्या पता लगाने के लिए किया जाता है? Radio activity, underground water, underground oil और कोल। किसका दोस्तों पता लगाया जाता है? वेरी गुड, यहाँ पे रॉकर, बहुत बढ़िया।
ताहा वेरी गुड, अंजलि बहुत बढ़िया, अतुल। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ए ऑप्शन, रेडियो एक्टिविटी, ठीक है, रेडियो धर्मिता जिसको हम लोग कहते हैं। रेडियो एक्टिविटी की यूनिट क्या होती है? बैक्यूरल होती है। एक्चुअली हेनरी बैक्यूरल ने खोज की थी, इसलिए दोस्तों उनके सरनेम पर ही इसकी दोस्तों एसआई यूनिट है, ठीक है, रेडियो एक्टिविटी की क्या है? बैक्यूरल है। इसको किससे किया जाता है? जीएम काउंटर से। अब जीएम काउंटर का फुल फॉर्म क्या है? गीगर मूलर। क्या दोस्तों इसका फुल फॉर्म है? गीगर मूलर, याद रखिए गीगर मूलर काउंटर कहते हैं इसको, ठीक है। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन दोस्तों, if the mass of the damped spring mass system increases then the angular frequency of the system, यदि अवमंदित स्प्रिंग द्रव्यमान प्रणाली का द्रव्यमान बढ़ता है तो प्रणाली का कोणिक आवृत्ति क्या होगा? इंक्रीज, डिक्रीज, रिमेन्स अनचेंज और नन ऑफ these. क्या होगा दोस्तों? जल्दी से सभी लोग बताएंगे। यहां पे कह रहे सर इंक्रीज होना चाहिए, yes, good evening and good afternoon, फटाफट से जुड़ जाएंगे सभी लोग। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए डिक्रीज, ठीक है। चलिए यहां पे जितने लोग कह रहे सर होना चाहिए इंक्रीज, इंक्रीज उनका करेक्ट होगा, डिक्रीज यहां पे करेक्ट आंसर नहीं होगा, ठीक है। अगला question, the part of human alimentary canal where the complete digestion of fat take place is dash. मानव आहार नाल का दोस्तों वह भाग जहां वसा का पूर्ण पाचन होता है, large intestine, small intestine, mouth और स्टोमक। फटाफट से बताइए। B option, B option, Atul, Taha, Vijay, Lokesh, Manorama, बहुत ही बढ़िया, जोहा। यहां पे करेक्ट आंसर होगा स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन की अगर मैं बात करता हूं, इसमें फैट का पूरा पाचन होता है। कौन सा एंजाइम करता है पाचन? तो याद रखिएगा लाइपेस। कौन करता है? लाइपेस करता है। लार्ज इंटेस्टाइन में दोस्तों अगर मैं बात करूं, स्मॉल इंटेस्टाइन में पूरा फूड एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है। सबसे ज्यादा फूड एब्जॉर्प्शन कहां पर होता है? वो होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन में वाटर एब्जॉर्प्शन होता है। क्या होता है? वाटर एब्जॉर्प्शन होता है, यह भी आपको ध्यान रखना है। माउथ में किसका पाचन होता है? कार्बोहाइड्रेट का होता है। किसका? कार्बोहाइड्रेट और स्टार्च का। किसका? स्टार्च का पाचन होता है। स्टोमक में किसका होता है? प्रोटीन का पाचन। किसका होता है? प्रोटीन का पाचन होता है, यह भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलें अगले क्वेश्चन पे, बहुत ही बढ़िया। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा, due to which deficiency a child has weak bones. किसकी कमी के कारण बच्चे की हड्डियां जो है कमजोर होती हैं? Vitamin D, vitamin C, vitamin B और विटामिन ए। जल्दी से बताइए। और उस बीमारी को हम लोग कहते हैं रिकेट्स। क्या कहते हैं दोस्तों? रिकेट्स कहते हैं। और वो किससे होती है? विटामिन डी से होती है। कौन सी बीमारी? रिकेट्स होती है, ठीक है दोस्तों। इससे रिलेटेड ऑस्टोमलेशिया, ऑस्टोमलेशिया और ऑस्टोपोरोसिस भी हड्डियों से रिलेटेड है, ऑस्टोपोरोसिस, ठीक है, याद रखेंगे। विटामिन डी को दोस्तों केमिकल नेम क्या है? कैल्सीफेरॉल है। क्या है? कैल्सीफेरॉल। विटामिन सी को हम लोग क्या कहते हैं? केमिकल नेम एस्कॉर्बिक कहते हैं और इसकी कमी से स्कर्वी होती है बीमारी। विटामिन बी को हम लोग थायमिन कहते हैं, केमिकल नेम क्या कहते हैं? थायमिन। और इससे दोस्तों क्या होती है? बेरी बेरी होती है। क्या बीमारी होती है?
बेरी बेरी बीमारी होती है। विटामिन ए को दोस्तों हम लोग क्या कहते हैं? रेटिनॉल कहते हैं। और इससे दोस्तों होती है रतौंधी, जिसको हम लोग कहते हैं इंग्लिश में नाइट ब्लाइंडनेस। क्या कहते हैं दोस्तों? नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं। ठीक है, चलें आगे। चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, dash is also known as the light of Asia. Dash को द लाइट ऑफ एशिया के रूप में भी जाना जाता है। रूमी, बुद्धा, गांधी और स्वामी विवेकानंद। जल्दी से बताइए। यहाँ पे क्या सर बुद्धा बुद्धा होने चाहिए, तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर बुद्धा कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? Buddha is the correct answer. Buddha ji का रियल नेम क्या था? सिद्धार्थ था। क्या था दोस्तों? सिद्धार्थ इनका रियल नेम था। इन्होंने दोस्तों फोर नोबल ट्रुथ दिए थे। क्या दिए थे? फोर दोस्तों नोबल ट्रुथ यहाँ पे बताए थे इन्होंने दोस्तों, चार सच्चाइयां बचाई थी और अष्टांगिका मार्ग दिया था, एट फोल्ड पाथ, जिसको आप लोग हिंदी में कहते हो अष्टांगिका मार्ग। इनका जन्म कब हुआ था? 563 बीसी में हुआ था। कब हुआ था? 563 बीसी में हुआ था। कहां पर हुआ था? लुम्बिनी में। कहां पे? लुम्बिनी नेपाल में हुआ था। कहां पे हुआ था? लुम्बिनी नेपाल में हुआ था इनका जन्म। ठीक है, चलिए आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। वेरी गुड गौरव, नीला, नितिन। अच्छा दोस्तों, इनका दोस्तों जो आखिरी समय था वो दोस्तों, या फिर इन दोस्तों ये दुनिया को कब छोड़ के गए थे? चार सौ तिरासी बीसी में, 483 बीसी में गए थे। कौन से दोस्तों जगह पे? कुशीनगर में। ठीक है, और कुशीनगर आपको ये यूपी वाले एरिया में देखने को मिलेगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, which of the following ruler was founder of Khilji dynasty. निम्नलिखित में से दोस्तों शासक कौन खिलजी वंश का संस्थापक था? मुबारक खिलजी, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, मलिक कफूर और अलाउद्दीन खिलजी। कौन था दोस्तों फाउंडर? ठीक है, निर्वाण नहीं दोस्तों, महापरिनिर्वाण मिला था। निर्वाण दोस्तों उनको वहां पर नहीं मिला था दोस्तों, गलत बता रहे। निर्वाण कहां पे मिला था? निर्वाण गया में मिला था। महापरिनिर्वाण जिसको बोलते हैं, ठीक है, वो मिला था कुशीनगर में। ठीक है, यहाँ पे जितने लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। ठीक है, देखिए दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं स्लेव डायनेस्टी की, ठीक है, सबसे पहले स्लेव आया, इसके फाउंडर कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक। ध्यान से देखिए दोस्तों, कुतुबुद्दीन ऐबक जो था इसका फाउंडर था। ठीक है, फिर उसके बाद दोस्तों कौन सी आई? उसके बाद आई खिलजी डायनेस्टी। कौन सी आई? खिलजी। खिलजी का दोस्तों कौन फाउंडर था? जलाल उद्दीन खिलजी था। फिर खिलजी के बाद दोस्तों तुगलक आया। कौन आया? तुगलक आया। और तुगलक के फाउंडर कौन थे दोस्तों? यहाँ पे जल्दी से बताइए कौन था दोस्तों? गियासुद्दीन तुगलक। कौन था दोस्तों? गियासुद्दीन तुगलक इसका फाउंडर था। तुगलक के बाद दोस्तों आई थी सैयद डायनेस्टी। कौन सी आई थी? सैयद डायनेस्टी। और इसका फाउंडर कौन था? खिज्र खां। कौन था दोस्तों? खिज्र खां इसका फाउंडर था। और इसके बाद दोस्तों आई थी लास्ट में लोधी डायनेस्टी, जिसका फाउंडर जो था वो था बहलोल लोधी। कौन था दोस्तों? बहलोल लोधी था। ठीक है, चलें आगे। वेरी गुड, यहाँ पे तहा, बेगिस्तान, अतुल, शशांक, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, in which year was Mahatma Gandhi born? Mahatma Gandhi का जन्म जो है किस वर्ष में हुआ था? अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ उनहत्तर, अठारह सौ अंठानवे या फिर अठारह सौ संतानवे? जल्दी से बताइए।
यहां पे जल्दी से बताएंगे। यहां पे कह सर होना चाहिए 1869, 1869, तो यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों 2 अक्टूबर। कब दोस्तों? सेकंड ऑफ अक्टूबर 1869 पे। कहां पे? पोरबंदर में इनका जन्म हुआ था। कहां पे? पोरबंदर में जन्म हुआ था। और पोरबंदर कहां पर है? गुजरात में है, ये आपको याद रखना है। महात्मा गांधी जी के दोस्तों गुरु कौन थे? राजनीतिक गुरु। तो दोस्तों जीके, जीके हर एक सब्जेक्ट का गुरु है, ठीक है, मजाक की बात कर रहे हैं। जीके गोखले, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, ये याद रखें, गो, गोपाल कृष्ण गोखले जो थे इनके राजनीतिक गुरु थे। और महात्मा गांधी जी दोस्तों भारत कब आए थे वापस लौटकर अफ्रीका से? तो 9 जनवरी 1915 को आए थे, इसलिए 9 जनवरी को हम लोग एनआरआई डे मनाते हैं, प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं यहां पर कि महात्मा गांधी जी की एक किताब है जिसका नाम है हिंद स्वराज, ये कब लिखी गई थी? तो हिंद स्वराज याद रखिएगा दोस्तों, ये लिखी गई थी 1915 में लिखी गई थी क्या, या 1905? तो 1905 में लिखी गई थी। कब? 1905 में, ठीक है, याद रखना है। महात्मा गांधी ने दोस्तों एकमात्र अधिवेशन की अध्यक्षता की थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की, और वो अधिवेशन था 1924 का बेलगांव सेशन। कौन सा था दोस्तों? बेलगांव सेशन था, ये आपको याद रखना है। इन्होंने एकमात्र दोस्तों गोल में सम्मेलन में दोस्तों हिस्सा लिया था 1931 में। कब? 1931 में, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों। अगला सवाल, लेकिन उससे पहले फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए ये रहा। In the Indian constitution the section on Indian citizenship draws inspiration from which country's constitution? भारतीय संविधान में नागरिकता में यहाँ पे संबंधित भाग किस देश के संविधान से जो है प्रेरणा लेता है? फ्रांस, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया और यूके। कहां से लिया है? तो यूके कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? तो यूके, यूके जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यूके से हमने दोस्तों बहुत सारी चीजें ली। यूके का दोस्तों अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। कैसा है दोस्तों? अनरिटन, ठीक है, मतलब लिखित इनका संविधान नहीं है। और हमने यहां से ली है पार्लियामेंट्री सिस्टम। क्या ली है? पार्लियामेंट्री सिस्टम ली है। उसके अलावा हमने क्या लिया है? बाय कैमलरिज्म लिया है, ठीक है, बाय कैमलरिज्म लिया है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें तो हमने क्या लिया यहां से दोस्तों? Rule of law, rule of law यहीं से लिया है। और यहीं से दोस्तों नागरिकता भी ली है, सिटीजनशिप दोस्तों, ठीक है। अच्छा दोस्तों, हम चाहते तो झूठ बोल देते कि ये सारी चीजें हमारी हैं, लेकिन हमने क्या बोला, नहीं, हमने यूनाइटेड किंगडम से लिया हुआ है, यूके के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है, जबकि उनका संविधान जो है रिटर्न नहीं है, उनके पास कोई सबूत नहीं है कि हम हमारे संविधान से लिया है कि नहीं लिया है। हम बोल सकते थे झूठ, लेकिन इससे यह पता चलता है हमारा भारत जो है झूठ नहीं बोलता है, ठीक है। आगे बढ़े, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों ये रहा, In which part of the constitution of India we find the provision relating to the citizenship? Bharat के संविधान के किस भाग में हमें नागरिकता से संबंधित प्रावधान मिलते हैं? भाग एक, दो या सात या फिर नौ? जल्दी से बताइए।
भाग दो दो कह रहे हैं यहाँ पे, बाकी लोग क्या कहेंगे? गौरव, तहा, मिस्टर रॉकर, विजय, पूजा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा भाग दो, ठीक है। भाग दो में दोस्तों सिटीजनशिप मिलेगी और किस आर्टिकल में मिलेगी? तो आर्टिकल पांच से ग्यारह याद रखिएगा। कौन सी दोस्तों यहाँ पर है? सिंगल सिटीजनशिप, एकल नागरिकता है दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़े। वेरी गुड, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, इसको लीव करते हैं। हाँ, the river often refer to as Vriddha Ganga और दक्षिण गंगा इन इस डैश। दोस्तों नदी को प्रायः वृद्धा गंगा और दक्षिण गंगा के रूप में भी जाना जाता है, जिसे डैश कहा जाता है। कावेरी, महानदी, कृष्णा और गोदावरी। कौन सी दोस्तों? यहाँ पे डी ऑप्शन, डी ऑप्शन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर होगा डी ऑप्शन, गोदावरी नदी। गोदावरी नदी कहां से निकलती है दोस्तों? ये त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। कहां से? त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। और इसी नदी के किनारे दोस्तों एक फेमस सिटी है जिसका नाम है नासिक। और नासिक को हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो इसको हम लोग जानते हैं दोस्तों ग्रेप्स सिटी। क्या दोस्तों? ग्रेप सिटी के नाम से जानते हैं। और गोदावरी नदी पे दोस्तों एक फेमस बांध है जिसका नाम है पोलावरम बांध, ठीक है। यह हमारे दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है गोदावरी, और इसकी लेंथ है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। कितनी है? चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लेंथ है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलें आगे की तरफ। वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला question, a land mass bounded by sea on three side is refer to as. तीन पक्षों पर समुद्र से घिरे भूभाग को डैश के रूप में जाना जाता है। कोस्ट, आइलैंड, पेनिनसुला और प्लेट्यू। क्या बोलते हैं दोस्तों? पेनिनसुला, पेनिनसुला कह रहे हैं, बाकी लोग क्या कहते हैं? जी हाँ, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा पेनिनसुला। क्या होगा दोस्तों? पेनिनसुला होगा। अब सवाल उठता है सर कोस्ट क्या होगा? तो कोस्ट दोस्तों वो एरिया होता है जहां पे दोस्तों वो समुद्र से लगा हो। फॉर एग्जाम्पल ये है हमारा दक्षिण भारत। दक्षिण भारत दोस्तों देखिए तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे अरेबियन सी है, यहाँ पे B O B Bob Bay of Bengal, और नीचे आई ओ इंडियन ओशियन है। अभी तीन तरफ से घिरा है इसलिए हम इसको पेनिनसुला कहेंगे। क्या कहेंगे? पेनिनसुला कहेंगे, ठीक है। अब यहीं पे दोस्तों देखिए ये समुद्र के ये तट जो है दोस्तों, ये तट जो लगी हुई है, ये तट जो है, ठीक है, ये क्या है? कोस्टल प्लेन है, ठीक है। इसको आप लोग क्या कहोगे? कोस्ट कहोगे। और ये जो लाइन है ये कोस्ट लाइन है, ये को, ये जो प्लेन है ये कोस्टल प्लेन है, ठीक है। तो कोस्ट क्या हो गया दोस्तों? जो समुद्र से लगा हुआ है, ठीक है। अब दोस्तों आइलैंड आता है कि आइलैंड क्या होता है सर? तो दोस्तों ये लैंड मास है, ठीक है, लैंड मास है, ठीक है, ये चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है, ठीक है, चारों तरफ वाटर से घिरा है, इसको हम लोग क्या कहेंगे? आइलैंड कहेंगे, ठीक है। और दोस्तों प्लेट्यू क्या होता है दोस्तों? वो फ्लैटन सरफेस होता है जो कि दोस्तों हम मौजूद है, जैसे हमारे भारत में दक्कन पठार आप देखोगे, हमारे दक्षिण भारत में सबसे बड़ा जो पठार है और हमारे भारत का सबसे बड़ा पठार जो है डेक्कन प्लेट्यू, ठीक है, याद रखेंगे, फ्लैटन सरफेस एरिया, ठीक है। आगे बढ़े, बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन पे बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, haemoglobin the protein inside red blood cell carries dash. Haemoglobin लाल रक्त कोशिकाओं के अंदर प्रोटीन डैश का वहन करती है। ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन और ओजोन। किसका करती है दोस्तों? फटाफट से बताइए।
और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक और शेयर भी करते जाएंगे। तो यहाँ पे क्या है sir, A option, A option, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन का, ठीक है। हीमोग्लोबिन में दोस्तों मौजूद क्या होता है, आयरन मौजूद होता है, जिसकी वजह से हीमोग्लोबिन क्या दिखता है, रेड कलर का। हीमोग्लोबिन किसमें मौजूद होता है, आरबीसी में। तो इनडायरेक्टली हमें यह पता चल गया कि आरबीसी का काम क्या है, ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करने का या फिर ऑक्सीजन कैरी करने का काम है, ठीक है, रेड ब्लड कार्पसल का, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, saliva help in digestion of, दोस्तों लार डैश के पाचन में मदद करती है, स्टार्च, फाइबर, प्रोटीन और फैट, किसमें मदद करती है दोस्तों? हाँ, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का रेशियो 601 है, लेकिन उल्टा कर देगा तो ध्यान रखिएगा वन इस टू सिक्स हंड्रेड हो जाएगा, कहीं ऐसा ना हो कि एक चीज आप रट के चले जाएं, है ना, तो ध्यान रखिए। स्टार्च, स्टार्च बहुत बढ़िया। देखिए सलाइवा में दोस्तों एक ग्लैंड होता है दोस्तों, सलाइवरी ग्लैंड, क्या होता है, सलाइवरी ग्लैंड होता है, जो कि प्रोड्यूस किसको करता है, अमाइलोस को प्रोड्यूस करता है, जो कि एक एंजाइम है, या फिर मैं कहूं टाइलिन को प्रोड्यूस करता है, जो कि दोस्तों स्टार्च और कार्बोहाइड्रेट के पाचन में मदद करते हैं, ठीक है। चलें आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, ये तो हो चुका है। देखिए दोस्तों सलाइवा हैज द एंजाइम, अभी अपन ने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया, सलाइवा में दोस्तों कौन सा एंजाइम आपको मिलेगा, पेप्सिन मिलेगा, टाइलिन मिलेगा, टिप्सिन और रेनिन, कौन सा मिलेगा एंजाइम, फटाफट से बताइए। सर एमटीएस का क्लास कब होता है? तो एमटीएस का क्लास दोस्तों शाम को चार से पांच बजे होता है। कितने बजे होता है? एसएससी एमटीएस का नोट डाउन कर लीजिए, 4 PM to 5 PM daily होता है, मंडे टू फ्राइडे, सोमवार से शुक्रवार चार से पांच बजे होता है, ठीक है। यहाँ पे टाइलिन, टाइलिन करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, टाइलिन हो जाएगा, ठीक है। अगला question, one horse power is equal to dash watt. दोस्तों एक अश्व, यहाँ पे अश्व शक्ति डैश वॉट के बराबर होती है, 546, 746, 846 और 648। फटाफट से बताइए। बेगिस्तान कह रहे sir CGL class, CGL mains की क्लास की बात कर रहे हो तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कल आपके लिए दोस्तों सीजीएल मेंस की क्लास होंगी, ठीक है। वो मैं आपको टेलीग्राम पे दोस्तों नोटिफिकेशन टाइमली जो है दोस्तों अपडेट कर दूंगा कि वो क्लासेस कब होंगी। यहाँ पे बी ऑप्शन, बी ऑप्शन तो करेक्ट आंसर होगा 746 वॉट, क्या होगा, 746 वॉट करेक्ट होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं, अगला सवाल, लेकिन उससे पहले फटाफट से एक बार लाइक और शेयर भी करते हुए चलते हैं, ठीक है। अगला question, the blood group system was discovered by, रक्त समूह प्रणाली की खोज किसके द्वारा की गई थी? Friedrich Stromeyer, Carl Wilhelm Scheele, William Mudrock और कार्ल लैंडस्टीनर, किसके द्वारा की गई? ठीक है, यहाँ पे कार्ल लैंडस्टीनर, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे कार्ल लैंडस्टीनर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ये क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए होमवर्क रहेगा। क्या रहेगा? होमवर्क रहेगा। सभी लोग क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में आंसर करेंगे इस क्वेश्चन का क्या होगा। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पे हम लोगों ने इंटेलिजेंस ब्यूरो ऐसे के लिए दोस्तों क्वेश्चन किए थे और इसकी पीडीएफ आपको कहां पर मिलेगी मैं आपको बता देता हूं। सिंपली आपको क्या करना है, टेलीग्राम पे चले जाना है। कहां पे? टेलीग्राम पे जाएंगे और टेलीग्राम पे आपको जाने के बाद सिर्फ वहां पे सर्च करना है at the rate Gaurav sir Testbook. क्या करना है? At the rate Gaurav sir Testbook. आप जैसे ही सर्च करोगे वहां पे एक दोस्तों पीडीएफ मतलब टेलीग्राम मिलेगा जहां पे ऑलरेडी 32,000 प्लस जो लोग हैं दोस्तों उस पर जुड़े हुए, आप वहां पर जुड़ सकते हो, ठीक है। और वहां पे दोस्तों सारी पीडीएफ मिलती हैं, क्विजेज होते हैं, पोल्स होते हैं, क्यूआर स्कैन करके जुड़ सकते हो या डायरेक्टली सर्च कर सकते हो Gaurav Maurya sir testbook, ठीक है। जैसे ही आप इसको सर्च करोगे यहाँ पे एक पब्लिक ग्रुप मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। लिंक मैं आपको दोस्तों दे देता हूँ, जिस लिंक से आप आसानी से जुड़ सकते हो। तो ये रही लिंक दोस्तों आप लोगों के लिए, ठीक है। तो इस लिंक से आप लोग जुड़ सकते हैं। सॉरी फॉर द स्पैमिंग, ठीक है। और कई लोग पूछ रहे थे आईबी का कैसे दोस्तों कोर्स अवेल कर सकते हैं, तो वो मैं आपको बता देता हूं। सिंपली आप क्या करेंगे दोस्तों, यूट्यूब पे चले जाएंगे। कहां पे? यूट्यूब पे चले जाएंगे। यूट्यूब पे जाने के बाद testbook supercoaching चैनल पे, किस पे चलेंगे? testbook supercoaching चैनल पे चलेंगे। तो चलते हैं testbook supercoaching चैनल पे। वहां पे जाने के बाद दोस्तों अपन को कहां पे आना है, यहाँ पे देखिए लाइव क्लास चल रही है, इसी लाइव क्लास पे आएंगे। नीचे की तरफ आने के बाद जिन्होंने लाइक नहीं किया सबसे पहले तो लाइक करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे जैसे ही आप इसको ओपन करोगे, ठीक है, यहाँ पे देखिए आपको SSC CHSL Supercoaching Link मिल रही है, इसको क्लिक करिएगा, डायरेक्टली आप कहाँ पे चले जाओगे, आप चले जाओगे दोस्तों कोर्स पे, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, जिस कोर्स को आप चाहते हैं दोस्तों यहाँ पे सुपर कोचिंग पे सिलेक्ट करके आप उस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। कोर्सेज में जाके दोस्तों चेक कर सकते हैं कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं, ये सारे कोर्सेज आप चेक कर सकते हैं जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। मैं आपको बता देता हूं, इससे फिर आप लोग क्या करोगे, जस्ट अ मिनट, यहाँ पे जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल आप SSC CHSL की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, तो 275 में है, इसमें ऑलरेडी दोस्तों कूपन कोड लग गया है, 299 का जो कोर्स था वो 275 मिल रहा है। देखिए अप्लाई कूपन कोड करूंगा तो देखिए ऑलरेडी कूपन कोड अप्लाइड दिखा रहा है, ठीक है। तो इस कोर्स को दोस्तों, इस कूपन कोड को यूज करके आप लोग क्या कर सकते हो, परचेज कर सकते हो। कूपन कोड यूज करना है Gaurav M, G A U R A V M, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को यहीं पे करेंगे समाप्त, ठीक है। आ, फिर मिलेंगे दोस्तों एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलेगा मेरे साथ आज शाम को 4 से 5 बजे, जहां पर हम लोग करेंगे SSC MTS के लिए सवाल। तब तक के लिए रखिएगा अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहेगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।